नमस्कार साथियों, पाठशाला के इस डिजिटल मंच पे आप सभी का स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। कैसे हैं आप सभी लोग, किस तरीके से आप लोग यहाँ पर आगे की रणनीति बना के बैठे हैं? ठीक है, बहुत दिन हो गए आपके इस चैनल के माध्यम से रूबरू हुए। ठीक है, आज हम फिर से इस चैनल के माध्यम से रूबरू हुए हैं। ठीक है, एक बार सभी लोग अगर बात करें अपने साथियों को जोड़ लीजिए, जो विद्यार्थी अगर बात करें, जो भी सवाल आपके हैं उन सवालों के जवाब मैं यहाँ देने वाला हूँ। ठीक है, पहली चीज तो यहाँ पे आपका सूचना सहायक का पेपर हो चुका है और जिनका भी सूचना सहायक का पेपर हुआ है, ठीक है, आप लोगों ने ईमानदारी से और मेहनत से, ठीक है, जो भी अपना पेपर दिया उसका परिणाम आपका बहुत जल्दी जारी हो जाएगा। दो मई के आसपास सुनने में आ रहा है कि आपका रिजल्ट आने वाला है। ठीक है, किस तरीके से आपकी देखो अभी तो आनंद ही आनंद है आप सभी ने, ठीक है, इतनी एक साल जो मेहनत की है उस एक साल की मेहनत का परिणाम है कि आज आप सभी लोग, ठीक है, टाइपिंग की तैयारी कर रहे हैं और जब रिजल्ट आएगा तो मुझे पता है कि इन सत्ताईस सौ तीस के अंदर आप लोगों का नाम जरूर होगा। ठीक है, कुछ कमी होती है, कभी-कभी होता है कि साहब, कई बार ऐसा होता है कि साहब प्रॉब्लम्स की वजह से या फिर कुछ कमियों की वजह से हमारा पेपर रह जाता है। ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन उन विद्यार्थियों ने भी मेहनत करके सिस्टम असिस्टेंट जैसी एग्जाम के अंदर भी, ठीक है, परचम ले रहा है और आपके सैकड़ों की संख्या में विद्यार्थी सिस्टम असिस्टेंट भर्ती परीक्षा के आपके जो पेपर है उसमें भी चयनित हुए हैं। आगे तो आपका टाइपिंग एफिशिएंसी का पार्ट है, उसमें भी आगे इसी तरीके से आप लोग तैयारी करते रहेंगे। ठीक है, टाइपिंग की प्रॉब्लम देखो बहुत सारे विद्यार्थियों को कहते हैं कि सब टाइपिंग की प्रॉब्लम आ रही है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को टाइपिंग की ज्यादा कोई प्रॉब्लम होगी। ठीक है, कोई ज्यादा प्रॉब्लम आप लोगों को होगी। ठीक है, समय आपको जो मिलेगा, ठीक है, उस समय में आप आसानी से टाइपिंग की जो भी समस्या है वो ये है। अब यहाँ पे देखो आपके जैसे पेपर हो गया है कि साहब पेपर हो चुका है, ठीक है, अब पेपर हो चुका है। अब कई सवाल जैसे बच्चों के मेरे से पूछे जाते हैं कि साहब सूचना सहायक, ठीक है, सूचना सहायक, ठीक है, सूचना सहायक एग्जाम के बाद, एग्जाम के बाद क्या, ठीक है, सूचना सहायक की जो बढ़ती परीक्षा हुई है उसके बाद में आप क्या करें। ठीक है, तो यहाँ पर जिन विद्यार्थियों की जो भी बात है कि साहब क्या करें, तो आप आपके पास में दो ऑप्शंस आपके पास में है। ठीक है, सूचना सहायक की आपका एग्जाम होने का अब है। ठीक है, अगर हम कहते हैं कि अगर नब्बे प्लस आपका स्कोर है, ठीक है, आपका नब्बे प्लस स्कोर है, तो आप लोग यहाँ पर क्या करिए, टाइपिंग की तैयारी करें। ठीक है, नब्बे प्लस स्कोर है तो आपकी टाइपिंग की तैयारी आप लोग शुरू कर दीजिए। ठीक है, आपके अनरिजर्व कैटेगरी वाले जितने भी विद्यार्थी हैं उन सभी की बात है।
और करीब करीब अगर बात करें 75 प्लस आपके एससी, ठीक है, हम कहते हैं कि आपके SC, ST, TSP, TSP, physically handicap, ठीक है, या अदर जो भी आपके स्पेशल केस होते हैं, स्पेशल कैटेगरी है, वो सारे के सारे विद्यार्थी आप लोग यहाँ पर तैयारी कर सकते हैं, ठीक है, आप लोग तैयारी कर सकते हैं। अब यहाँ पे दूसरा ऑप्शन क्या है कि लेकिन आप लोग ये थोड़ी है कि यहाँ पर केवल और केवल सूचना सहायक ही बनकर रह जाओगे, ठीक है। हमारा टारगेट ये थोड़ी कि भाई हम 2730 जो पोस्ट है केवल इन्हीं में रह जाएंगे, नहीं, हमें तो आगे बढ़ना है। और आप आगे अगर हमें बढ़ना है तो आगे बढ़ने का तरीका क्या है, ठीक है, आगे बढ़ने का कोई ना कोई तो तरीका होगा, ठीक है। अभी जो वैकेंसी है आपका यहाँ पर एक नई वैकेंसी आपके पास में है, जिसे कौन सी वैकेंसी कहा गया, प्रोग्रामर की। और जिन विद्यार्थियों ने भी आपका Btech किया हुआ है, ठीक है, जैसे Btech सीएस किया हुआ है, IT किया, IT से है, आपके ईसी से है, इसके अलावा जिन्होंने भी एमसीए किया हुआ है और MBA IT वाले जो भी विद्यार्थी है, इन सभी विद्यार्थियों के लिए आपकी दो जो पोस्ट आपकी दी गई है कि हम कहते हैं कि आपके ग्रेड पे बहुत अच्छी ग्रेड पे गजेटेड पोस्ट है, आप लोग तैयारी जो कर सकते हैं, ठीक है, वो आप लोग यहाँ पर प्रोग्रामर की कर सकते हैं, ठीक है। तो याद रखिए कि सबसे पहले प्रोग्रामर की यहाँ पर, ठीक है, जितने भी पाठशाला के, ठीक है, पाठशाला के एक्स ऑफलाइन स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, पाठशाला के जितने भी एक्स ऑफलाइन स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, उनके लिए अगर बात करें आप लोगों की कोचिंग चल रही है 2 पीएम से, ठीक है, यहाँ पर हम कहें कि 3 पीएम से, सॉरी, ठीक है, 3 पीएम से लेकर आपके 8 पीएम तक क्लास चल रही है। और ये एक्स आपके जो भी ऑफलाइन स्टूडेंट्स है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट अभी अवेलेबल है, क्योंकि हमारा टारगेट यही होता है कि आप किसी भी तरीके से आप सिलेक्शन लें, ठीक है। जिन विद्यार्थियों का किसी वजह से किसी कारणवश आपका पेपर अच्छा नहीं हुआ, ठीक है, मान लीजिए अगर आपके किसी विद्यार्थी का पेपर अच्छा नहीं हुआ है तो वो विद्यार्थी अब क्या करें, तो यहाँ पर अगर यहाँ पर अगर ठीक है, आइए पेपर आइए पेपर अच्छा नहीं हुआ है, ठीक है, अच्छा नहीं हुआ है, तो अब अगर समय खराब नहीं करना है, ठीक है, समय नहीं खराब करना है। और अब आपके पास में जैसे आपके कुछ ऑप्शंस हैं, जैसे कि आप लोग यहाँ पर एक तो तैयारी कर सकते हैं रेलवे टेक्नीशियन, ठीक है, जो रेलवे टेक्नीशियन का जो आपका ग्रेड फर्स्ट का जो एग्जाम है उसकी तैयारी कर सकते हैं। अभी जैसे आपके रेलवे, ठीक है, रेलवे के अंदर जेई की Vacancy आएगी, उसकी आप लोग यहाँ पर तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा आपके आपके बेसिक computer instructor और सीनियर computer instructor ये जो बढ़ती है वो बढ़ती यहाँ पर आपके दो विभाग में आएगी, संस्कृत और यहाँ सामान्य शिक्षा। तो ये संस्कृत और सामान्य शिक्षा दोनों ही विभागों में ये बढ़ती आने की पूरी पूरी क्या है, संभावना है। ठीक है, जैसे कि आप सभी को पता है कि आपके जैसे अभी पेपर में देखें, अभी तो आचार संहिता लगी हुई है, लेकिन जैसे ही आचार संहिता खत्म होगी तो यहाँ पर कुछ ना कुछ जरूर होगा। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि शिक्षा विभाग में करीब एक लाख पचास हजार पद आपके खाली है। तो एक हजार पचास जो पद खाली है इसके अंदर आप कहते हैं कि अलग अलग आपके हैं, लेकिन आपके अगर हम देखें तो इसमें जो कंप्यूटर आपकी बढ़ती है, कंप्यूटर के स्वीकृत आपके नौ हजार आठ सौ बासठ, ठीक है, कार्यरत पांच हजार दो, यहाँ पे पांच हजार दो सौ छिहत्तर और चार हजार पांच सौ छियासी पोस्ट अभी खाली है। तो लगभग हम मान के चलें कि चार हजार पोस्ट आपकी computer anudeshak की अभी भी खाली है। ठीक है, सिमिलर मैनर में सरकारी स्कूलों को गुरुजी का इंतजार, प्रदेश में डेढ़ लाख पद खाली है। और आप यहां पर भी देखेंगे तो इसमें आप लोग देख पा रहे होंगे कि कंप्यूटर के चार हजार पांच सौ छियासी पद, तो यहां पर हम कहते हैं कि अप्रोक्सीमेट, ठीक है, अप्रोक्सीमेट आपके चार हजार आपके पांच सौ छियासी जो पोस्ट है, ठीक है, ये अभी वैकेंट है। ठीक है, ये आपकी सामान्य शिक्षा में है, तो ये जो सामान्य शिक्षा है उसमें है। और करीब करीब हम ये माने कि यहाँ पर 600 पोस्ट है, ठीक है, 600 पोस्ट आपकी वैकेंट है करीब करीब। और ये आपके किसमें है, संस्कृत विभाग में आपकी वैकेंट है। ठीक है, दोनों ही विभागों में हम कहते हैं कि यहाँ पर इस तरीके की Vacancy आपकी होती है। तो यहाँ पर Vacancy की कहानी हम कहते हैं कि आपकी Vacancy, ठीक है, Vacancy, ठीक है, अभी तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन आचार संहिता के बाद ही, ठीक है, आचार संहिता के बाद ही आपकी अन्य कोई जानकारी होगी। लेकिन इसमें सबसे पहली जो आपकी हो सकती है कि आपकी संस्कृत विभाग की ज्यादा संभावना है। तो ये सबसे ज्यादा संभावनाएं आपकी है संस्कृत विभाग की है। ठीक है, अब यहां पर देखो आपके संस्कृत विभाग वाली जो Vacancy है उस Vacancy की ज्यादा संभावना है। ठीक है, अन्य आपकी बाकी सामान्य आपके विभाग की भी Vacancy आएगी, लेकिन उसमें आपका थोड़ा समय लग सकता है। लेकिन यहां पर एक चीज देखो, ठीक है, आपके पास में जब आप computer anudeshak ठीक है, जब आप computer instructor की तैयारी करते हैं, ठीक है, computer instructor की जब तैयारी करते हैं तो आपको पता है computer instructor की तैयारी करेंगे तो आपके दो पेपर होते हैं, एक पेपर वन और आपका पेपर टू होता है। ठीक है, दो पेपर आपके यहाँ पर होते हैं। अब जब इन दोनों ही पेपर में देखेंगे तो यहाँ पर ये आपका जनरल नॉलेज, ठीक है, ये आपके जनरल नॉलेज से रेलेवेंट है और यही पेपर आपके राजस्थान के जितने भी एग्जाम सीटी है, ठीक है, हम कहते हैं कि सीटी में आपके है ज्यादा से ज्यादा आपको अलग से हिंदी पढ़ना होता है, ठीक है, और इंग्लिश आप लोग यहाँ पर कर लें तो सीटी भी क्वालिफाई कर सकते हैं। ठीक है, हिंदी इंग्लिश आप पढ़ लेंगे तो सीटी भी आप लोग क्या कर सकते हैं, क्वालिफाई कर सकते हैं। पेपर टू जो पार्ट आपका है यहाँ पर हम कहते हैं कि ये टेक्निकल पेपर है और ये जो टेक्निकल पेपर अगर आप करना चाहें, आप एक चीज समझिए कि यहाँ पर अप्रोक्सीमेट, ठीक है, हम कहते हैं कि साहब अप्रोक्सीमेट ड्यूरेशन आपको कम से कम आठ महीने का समय चाहिए, ठीक है, जब आप छह घंटे डेली आप पढ़ते हैं आपके, चाहे आप ऑनलाइन पढ़ रहे हो, चाहे ऑफलाइन पढ़ रहे हो, चाहे सेल्फ पढ़ रहे हो, ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को याद रखना है, ठीक, कम से कम आपको छह आठ महीने मिनिमम चाहिए। अब वैकेंसी आने के बाद तीन महीने, चार महीने, साढ़े चार महीने बचते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद में आपकी क्लासेस बारह घंटे, चौदह घंटे यहाँ पर हो जाती है, फिर समय बहुत कम होता है। तो यहाँ पे समझिए कि यहाँ पर आपके किस तरीके से आप तैयारी शुरू कर सकते हैं, कौन-कौन सी बुक पढ़ सकते हैं, ठीक है, या कहाँ से हम शुरुआत कर सकते हैं। देखिए, देखो तैयारी करना या नहीं करना आपके हाथ में कि आपको वैकेंसी का वेट है तो वैकेंसी के बाद में तैयारी करें, लेकिन समय कम मिलता है। और अभी जितने भी एग्जाम्स हुए हैं उन सभी एग्जाम्स को अगर आप देखें तो उन एग्जाम्स का पेपर का लेवल धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है, ठीक है, हर पेपर का लेवल यहाँ पर बढ़ता जा रहा है। इसलिए आप अगर अभी से तैयारी करेंगे तो आप लोगों को इस एग्जाम में सफलता मिलेगी। कंपटीशन इस बार और भी ज्यादा होगा, पिछली बार लगभग सवा दो लाख के करीब, ठीक है, सवा दो लाख के करीब लोगों ने फॉर्म भरा है, तो इस बार हो सकता है कि करीब करीब तीन लाख बच्चे इसका एग्जाम दें। तो यहाँ पे देखो सबसे पहला जो आपका दो आपके लेवल्स होते हैं, एक सीनियर computer instructor, ठीक है, सीनियर computer instructor की जो है जिसका ग्रेड पे जो है, ग्रेड पे आपका छत्तीस सौ है, और बेसिक computer anudeshak जो है ग्रेड पे, ठीक है, आपका अट्ठाईस सौ है। ठीक है, जिन विद्यार्थियों का आईए का पेपर बहुत ही अच्छा हुआ है उनको computer anudeshak की तैयारी करने की नीड नहीं है, ठीक है, लेकिन लगता है कि साहब यहाँ पर आप उस फील्ड में जाना चाहते हैं, शिक्षा विभाग में जाना चाहते हैं, तो आप तैयारी कर सकते हैं। तो सीनियर computer instructor की जब भी बात करें तो सीनियर computer instructor आपकी जो भी है इसके अंतर्गत आपको जो भी डिग्री चाहिए वो सारी डिग्री आपकी क्या चाहिए, मास्टर्स डिग्री चाहिए। ठीक है, आपको याद रखना है कि मास्टर्स डिग्री चाहिए, चाहे आप मास्टर, यहाँ पे मास्टर इन इंजीनियरिंग होता है, मास्टर इन टेक्नोलॉजी होता है, कंप्यूटर साइंस में आपकी जो भी फील्ड आपकी है, ठीक है, जो जो आपकी फील्ड सीएस वाले भी आपका एलिजिबल है, IT भी एलिजिबल है, इसके अलावा ईसी वाले भी एलिजिबल है, इलेक्ट्रिकल वाले भी एलिजिबल है, ठीक है, ट्रिपल ई वाले भी एलिजिबल हो सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक टेलीकम्युनिकेशन वाले भी है और इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन है। इसके अलावा आप लोगों के एमएससी इन कंप्यूटर साइंस, ठीक है, एमसीए वाले भी एलिजिबल है और एनी हायर इक्विवेलेंट। लेकिन इसमें याद रखना कि आपको ये याद रखना है कि जिसमें जिसमें ग्रेजुएशन है, ठीक है, जिसमें ग्रेजुएशन है, ठीक है, उसी में पीजी होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पर ये नहीं कि यहाँ आप लोगों ने बीए कर रखा है और दे सकते हैं, नहीं, आपको याद रखना है जैसे बीसीए है तो फिर उसके बाद एमसीए बनना चाहिए। अगर आप बीटेक आप सीएस हैं तो फिर आपके एमटेक, बीटेक सीएस हैं तो फिर आप एमटेक सीएस, मतलब ग्रेजुएशन जिसमें है उसी के अंदर अगर आप लोगों को यहाँ करना है। हमें 110 सवाल हैं, आराम से हो जाएगा, बस टाइपिंग करिए। तो 110 क्वेश्चन में तो फाइनल सिलेक्शन 105 वाले, ठीक है, मैं कह रहा हूँ कि जनरल कैटेगरी के अंदर 105 वाले हैं वो एकदम सेफ हैं, टेंशन ही मत लो। ठीक है, इसके बाद में जो बेसिक computer instructor की बात करें तो बेसिक computer instructor का सिलेबस जो है as per Rajasthan educational state and subordinate services rules, ठीक है, आपकी यहाँ पर देखो बीटेक, हम कहते हैं कि आपके बीटेक हो सकता है, ठीक है, बीटेक बीई और सीएस वाले एलिजिबल है, IT वाले एलिजिबल है, ईसी वाले एलिजिबल है, ठीक है, इलेक्ट्रिकल वाले हैं, ईआईसी वाले एलिजिबल है, ये सारी ट्रिपल ई वाले भी एलिजिबल है। साथ में हम कहते हैं कि बीएससी इन सीएस और बीएससी इन IT वाले भी है, बीसीए वाले भी इस एग्जाम में एलिजिबल है, और साथ में ठीक है हम कहते हैं कि आपका एनी ग्रेजुएट, ठीक है, कोई भी ग्रेजुएट प्लस वन ईयर, ठीक है, वन ईयर डिप्लोमा वाले स्टूडेंट भी एलिजिबल है। डिप्लोमा में जैसे ओ लेवल हो सकता है या फिर आपका COPA हो सकता है, या फिर हम कहते हैं कि पॉलिटेक्निक वाले भी हो सकते हैं, पॉलिटेक्निक वाले भी हो सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जैसे ए आपका बी लेवल भी आपके यहाँ पर हो सकते हैं इसमें। इसके अलावा जो भी पीजीडीसीए वाले जो विद्यार्थी है वो भी इसमें एलिजिबल है, ठीक है। साथ में एक डीसीए का डिप्लोमा होता है वो भी एलिजिबल है। तो सारे के सारे विद्यार्थी एलिजिबल यहाँ पर होंगे। चलिए नेक्स्ट देखो, यहाँ पर आपका पूछा जाए स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन देखें तो आपका जो पेपर है वो आपका सौ नंबर का होगा, ठीक है, आपका ड्यूरेशन जो है वो दो घंटे का होगा और क्वेश्चन पेपर सौ नंबर का ही होगा। ठीक है, यहाँ पर इसमें याद रखिए, लेकिन ये याद रखना कि 40% मार्क्स, ठीक है, 40% मार्क्स इन ईच पेपर, ठीक है, प्रत्येक पेपर में आपका 40% मार्क्स आना बहुत जरूरी है। ठीक है, अगर एक पेपर में भी 40% मार्क्स नहीं आता है तो आप इस पेपर में आपने BCA plus MSc computer science senior में अलाउ है क्या? नहीं है। ठीक है, नहीं अलाउ है। देखो तो यहाँ पर पेपर वन जो दिया गया है जिसमें कहा गया art and culture, history, geography, general science, culture, current affairs, logical reasoning, decision making, general ability, basic numeracy, data interpretation, ये सारा नेगेटिव मार्किंग है, एक बट्टे तीन नेगेटिव मार्किंग है। पहला पेपर ये है। सेकंड पेपर जो दिया गया है आपका सीनियर computer instructor में आपका पेडागोजी है, मेंटल एबिलिटी वाला पार्ट है, ठीक है, मेंटल एबिलिटी जिसमें रीजनिंग वाला कंप्लीट पार्ट आपका दिया गया है। ठीक है, फिर आता है जिसे फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर, जिसमें number system, arithmetical operation, introduction to various computer language, functional detail of input and output devices, ये वाला पार्ट है। फिर ये कंप्लीट आपकी प्रोग्रामिंग फंडामेंटल का पार्ट है जिसमें C, C plus plus, Java, dot net, artificial intelligence, machine learning, Python, ठीक है, ब्लॉकचेन प्रोग्रामिंग, डेटा टाइप, ये सारा जो पार्ट आता है। फिर यूनिट नंबर फाइव जो सीनियर computer instructor में ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है। फिर डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिथम का पार्ट है यूनिट नंबर सिक्स में, एल्गोरिथम का पार्ट है यूनिट नंबर सेवन में, ठीक है। यूनिट नंबर एट है डिजिटल लॉजिक सिस्टम है। यूनिट नंबर जो नाइन की बात करें तो कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन और अगर हाँ यूपी वाले भी फॉर्म भर सकते हैं, कि यूपी वाले भी फॉर्म भर सकते हैं। डिजिटल लॉजिक सिस्टम है, फिर कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन और आर्किटेक्चर आता है, ठीक है। आपकी यूनिट नंबर जो टेन है वो ऑपरेटिंग सिस्टम का पार्ट है। Unit number eleven database management system है। यूनिट नंबर ट्वेल्व आपकी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग है। फिर यूनिट नंबर थर्टीन जो है डेटा कम्युनिकेशन और कंप्यूटर नेटवर्क का पूरा पार्ट है, नेटवर्क सिक्योरिटी है यूनिट नंबर फोर्टीन, ठीक है, basic of communication unit number fifteen है और यूनिट नंबर सिक्सटीन है वेब डेवलपमेंट है। तो याद रखिए कि आपके ये याद रखना है कि सीनियर computer instructor, ठीक है, सीनियर computer instructor भाई सिलेबस देख लो एक बार, ठीक है, और इसमें टोटल यूनिट की संख्या है आपके 16 यूनिट। सेकंड पेपर में आपकी टोटल यूनिट आपकी कितनी है 16। अगर एक यूनिट को पढ़ने में आपको 50 घंटे भी लगे, मैं मिनिमम कह रहा हूं कि अगर एक घंटे को एक घंटे में भी अगर बात करें आप लगे तो सोचो कितना समय लगेगा।
ठीक है, ऑफलाइन स्टूडेंट्स के लिए प्रोग्रामर का ऑफलाइन, ऑफलाइन फ्री है, ऑफलाइन आ सकते हो, ऑनलाइन नहीं, ऑफलाइन फ्री है। ठीक है, इसके बाद में देखो आपका पेपर टू है, सेम पेपर है आपका। ठीक है, आपका सेम पेपर आपका दिया गया है, आपका paper two art and culture, history, geography, general science, current affairs और ये वाला जो पूरा पार्ट दिया गया है। पेपर टू के अंदर आपका पेडागोजी का पार्ट है, आपका पेडागोजी आपका एक बेसिक है कंप्यूटर पेडागोजी। तो याद रखना है कि ये जो आपके पेडागोजी का जो भाग है वो आपके कौन से से संबंधित है, कंप्यूटर से संबंधित है। फिर इसमें भी आपका रीजनिंग का पार्ट दिया गया है। ठीक है, फिर आपका यूनिट दी गई है फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर सिस्टम, जो हर एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, एफओसी का पार्ट आता है जिससे आप लोग यहाँ पर तैयारी कर सकते हो। नेक्स्ट है डेटा प्रोसेसिंग का पार्ट है, जिसमें एमएस वर्ड, पावर पॉइंट, एक्सेल और एक्सेस का पार्ट है। लगभग दस के करीब क्वेश्चन इसमें से बनते हैं। अगला जो भाग आता है जिसे प्रोग्रामिंग फंडामेंटल का भाग आता है, तो इस प्रोग्रामिंग फंडामेंटल में C, C plus plus, Java, dot net, A I, machine learning, Python, blockchain और आपके प्रोग्रामिंग टेक्निक्स का जो भी पार्ट है। नेक्स्ट देखिए आपका डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिथम का पार्ट है, जिसमें हाँ ओ लेवल वाले भी बढ़ सकते हैं। पेडागोजी ऑनलाइन कोर्स में अभी नहीं करवाया, अभी हो जाएगा। अभी जैसे बहुत सारे सब्जेक्ट चल रहे हैं, पहले जैसे ही वो सब्जेक्ट खत्म हो जाएंगे पेडागोजी का भी पार्ट आ जाएगा, ओ लेवल वाला भी बढ़ सकता है। इसके बाद में कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन और ऑपरेशन, ऑपरेशन सिस्टम है, बेसिकली ऑपरेटिंग सिस्टम का पार्ट है। नेक्स्ट है कम्युनिकेशन एंड नेटवर्क कंसेप्ट है, जिसमें डीसीएन का भाग दिया गया है। फिर आपका यूनिट नंबर नाइन जो है नेटवर्क सिक्योरिटी का पार्ट आपका दिया गया है। ये डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की जब भी हम बात करें तो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में ये बेसिक कंसेप्ट है। यूनिट नंबर इलेवन में सॉफ्टवेयर एनालिसिस और डिजाइन है, जिसमें requirement gathering, feasibility study, analysis ये है। और लास्ट यूनिट है internet of things and its application, जिसमें लैन वैन मैन और यहाँ पे जो डिफरेंट टाइप के इंटरनेट टेक्नोलॉजी प्रोटोकॉल्स और ये सभी जो आपकी सर्विसेज होती है उनकी बात की जाती है। तो यहाँ पर याद रखिए कि ये आपकी जो भी है इस वाले भाग में, तो यहाँ पे आपका computer आपका anudeshak, ठीक है, हम कहते हैं कि computer anudeshak, ठीक है, जो फाउंडेशन जो बैच है, ठीक है, फाउंडेशन बैच आपका है, करीब करीब इस बैच को पूरा होने में आठ से दस महीने लगेंगे। अगर एग्जाम डेट आ जाती है तो अलग बात है, ठीक है। टाइम जो है इसका मॉर्निंग में सात ए एम से स्टार्ट हो चुका है, अभी सात से ग्यारह ए एम आपकी चलता है, ठीक है। इसमें दोनों ही पेपर की तैयारी करवाई जाती है, पेपर वन और आपके पेपर टू की तैयारी दोनों है, ठीक है। इसमें आपका टेस्ट सीरीज आपकी चलती है, आपके test series up to exam, ठीक है, हम कहते हैं कि अप टू एग्जाम तक आपकी टेस्ट सीरीज होती है। साथ में आपको पता ही है नोट्स आपको मिल जाते हैं, आपकी जो बुक्स मिल जाती है, आपका बैग आपका मिलता है। ठीक है, इसके अलावा जो भी आपके ऑनलाइन कोर्स भी आपको मिलता है और साथ में आपकी जितनी भी फैकल्टीज है वो एक्सपर्ट फैकल्टीज के माध्यम से आपको पढ़वाया जाता है। ऐसा नहीं होता कि एक ही सब्जेक्ट कोई एक ही टीचर पढ़ा दे, सारे सब्जेक्ट के लिए एक्सपर्ट टीचर्स हैं, टेक्निकल पढ़ाने वाले भी बहुत सारे टीचर हैं। और आपके यहाँ पर, ठीक है, इसके अलावा जो फर्स्ट पेपर है उसमें तो पेपर वन देखो सिलेक्शन का आधार यही है, दोनों पेपर की साथ में तैयारी करो। ठीक है, पेपर एक पेपर से कभी भी सिलेक्शन नहीं होता है, दोनों ही पेपर से सिलेक्शन, पॉलिटेक्निक वाले भी अलाउ है। ठीक है, तो आप बढ़िया से तैयारी करना शुरू करो। ठीक है, बाकी इसकी जो भी सेशंस हैं आपके यूट्यूब पे भी शुरू हो जाएंगे। ठीक है, आपके और प्रोग्रामर की भी जो विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी हम नए नए सेशंस लेकर आएंगे। अभी के लिए इतना ही। Thank you so much, all the best आप सभी को इस एग्जाम के लिए।